अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ कमेंट सेक्शन के अंदर आप लोगों के जो पूछे गए स्क्रिप्ट हैं वो डिस्कस करूंगा। तो वीडियो जो आप लोग मुकम्मल देखें ताकि अपने स्क्रिप्ट जो हैं आप लोगों के उनके लेवल्स आप लोगों को समझ में आ सकें कि आने वाले दिनों में आपने किन लेवल्स के ऊपर इन स्क्रिप्ट्स के ऊपर जो है वो ट्रेडिंग करनी है। तो ये सारे स्क्रिप्ट आज की वीडियो के अंदर हम बारी बारी से डिस्कस करेंगे। तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले दिनों में मार्केट से रिलेटेड कोई भी अपडेट आप लोगों से जो है वो मिस ना हो। तो पहले आप लोगों के साथ अपनी अचीवमेंट मैं शेयर करता हूँ। तो अचीवमेंट ये हमारी जुम्मे वाले दिन की थी। तो अचीवमेंट थी हमारी शेल के अंदर। तो शेल के अंदर जो है मैंने 25 मई को जो है बाई कॉल दी थी। तो ये अचीवमेंट हमारी प्रीमियम ग्रुप की भी थी और साथ में इस यूट्यूब चैनल की भी, दोनों प्लेटफॉर्म्स के ऊपर जो है मैंने ये अपना प्रीमियम सिग्नल जो है वो शेयर किया था। तो जो यूट्यूब के ऊपर जिस वीडियो के अंदर मैंने इसके अंदर बाइंग करवाई थी तो उस वीडियो का लिंक भी जो ऊपर मैं दे दूँगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो उसका रेफरेंस भी आपको चैनल से मैं दिखा दूँगा। तो 25 मई को इसके अंदर मैंने बाइंग करवाई थी शेल के अंदर 65 से लेकर 70 की रेंज के अंदर। फर्स्ट टारगेट था इसके अंदर हंड्रेड रुपीज़ का। तो 103 के ऊपर आई थिंक इसने जुम्मे वाले दिन अपर कैप लगाया है। तो उसके साथ ही अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो फर्स्ट टारगेट है वो इसके अंदर अचीव हो चुका है। तो अभी तक अगर हम देखें तो अपने बाइंग लेवल से जो है तकरीबन 50 परसेंट का जो है ऑलमोस्ट जो गेन ये दे चुका है। तो वीडियो जो थी वो भी आपको मैं बता देता हूँ ताकि अगर आपने नहीं देखी तो उसको ज़रूर देखें। तो ये तीन हफ्ते पहले की वीडियो थी ऊपर जिसकी टैगलाइन थी 80 परसेंट डिस्काउंट रेट पर मिलने वाला शेयर। तो इस वीडियो का जो लिंक है ऊपर मैं आई बटन में दे दूंगा, यहाँ से आप डायरेक्टली इसको देख सकते हैं। तो बाकी अगर हम देखें तो इसका जो फर्स्ट टारगेट है वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा अचीव हो चुका है, प्राइस इसके ऊपर जा चुकी है। तो इसके अंदर हमारे तीन टारगेट थे जो कि मैंने उस वीडियो के अंदर डिस्कस किए थे, तो वहाँ से वो आप तीनों लेवल्स देख सकते हैं। तो अभी जो हमारी स्ट्रेटजी इसके अंदर होगी, क्योंकि ये सिग्नल हमारा प्रीमियम का भी था और ये यूट्यूब का भी, तो यहाँ के ऊपर ही जो है इसकी मैनेजमेंट मैं बता देता हूँ। तो अभी जो हमारे तीन टारगेट थे, फर्स्ट टारगेट हो गया है अचीव। तो अभी जो आप 33 परसेंट जो इसके अंदर अपनी होल्डिंग है वो आप इसमें अपना प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। तो बाकी क्वांटिटी के अंदर जो आप अपना कुछ ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ज़रूर इस्तेमाल करें, इन केस कि अगर ये मोमेंटम जो है वो ब्रेक करें तो आप लोगों के जो प्रॉफिट हैं जो कि तकरीबन 50 परसेंट के हैं तो वो आप लोगों के जो वो ज़ाया ना हो। तो बाकी जो क्वांटिटी आप कुछ होल्ड भी इसकी ज़रूर रखें, क्योंकि जो इसके सेकंड और थर्ड टारगेट है लॉन्ग टर्म के लिए वो भी इसके एक्सपोज हैं, वहाँ तक भी इसकी प्राइसेस जो है इंशाल्लाह जो फ्यूचर में जा सकती हैं। तो शेल को अगर हम देखें तो अभी जो रिसेंटली ये जो हफ्ता गुजरा है, हफ्ता दस दिन, इसके अंदर आलमोस्ट तमाम स्क्रिप्ट जो है वो अंडर प्रेशर रहे हैं। मार्केट में वॉल्यूम्स भी कोई ऐसा अच्छे नहीं लगे, लेकिन अगर हम शेल को देखें तो वॉल्यूम वाइज और परफॉर्मेंस वाइज तो ये जब पूरी मार्केट को जो लीड करता रहे, तो जिसमें back to back upper cap जो है वो लगते रहे हैं। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह इसके अंदर जो है आई थिंक सिर्फ ये हमारा ही चैनल था और हमारा प्रीमियम ग्रुप था जिसके अंदर बिल्कुल जिसने बिल्कुल बॉटम के ऊपर ये शेल के अंदर जो बाइंग करवाई थी। तो बाकी जो है दोस्तों, अगर आप लोग भी चाहते हैं कि फ्यूचर में इसी तरह जो टाइमली बाई सेल के सिग्नल आप लोगों को भी मिलते रहे तो उसके लिए आप मेरा प्रीमियम ग्रुप जो है ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिए आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके इसकी जो है डिटेल ले सकते हैं। तो चार्जेस भी इसके बिल्कुल मिनिमम से हैं, जिसकी पूरे साल की फ़ीस जो है वन टाइम आपको सिक्स थाउजेंड जो है वो पे करना होगे। मंथली फ़ीस ज़्यादा है, लेकिन ये जो लिमिटेड टाइम ऑफ़र है, इसके अंदर आपको जो है पूरा पैकेज जो है पूरे साल का वो वन टाइम सिक्स थाउजेंड जो है पे करके वो मिल सकता है। तो इंशाल्लाह इस ग्रुप के अंदर इसी तरह के जो टेक्निकल बेसिस के ऊपर जैसा कि शेल के अंदर हमारी ट्रेडिंग थी, इसी तरह के सिग्नल जो मैं शेयर करता रहता हूँ, तो जिसके एक्सपेक्टेड गेन भी बहुत जो है ज़्यादा होते हैं। तो अभी हम अपने स्क्रिप्ट्स की तरफ चलते हैं, बारी बारी से उनको डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट स्क्रिप्ट पूछा गया था pak Suzuki motor company limited. तो ट्रेंड की बात करें तो डाउन ट्रेंड के अंदर है इसकी। जब प्रीवियसली वीडियो के अंदर मैंने डिस्कशन की थी तो उस वक्त भी मैंने बताया था कि ये अपने डाउन ट्रेंड के अंदर है। आने वाले दिनों में 103 का लेवल होगा, जहाँ के ऊपर आप इसमें अगर आप इसमें हाई रेट्स के ऊपर स्टॉक हैं तो 103 के ऊपर आप इसमें अपना एग्जिट जो है प्लान कर सकते हैं। तो यहाँ के ऊपर अगर हम देखें तो प्राइस ने एग्जैक्टली ये 103 का ही हाई लगाया है और यहाँ से रिजेक्शन लेके जो दोबारा अभी जो है 95 के ऊपर जो है वो आ चुकी है। तो डेफिनेटली जिन लोग जिन लोगों ने वो लेवल्स फॉलो किए होंगे और टाइमली इसमें से एग्जिट कर चुके होंगे तो अभी तकरीबन आठ रुपये की जो प्राइसेज जो उसके बाद गिरी हैं वो इस लास्ट से जो वो बच चुके होंगे। तो बाकी ट्रेंड इसका अभी भी डाउन है। तो अभी जो अगर हम देखें तो अभी भी 103 के लगभग ही इसका जो है ई एम ए की रेजिस्टेंस बन रही है। तो ट्रेंड इसका डाउन अगर प्राइस दोबारा 103 के लगभग जाए तो यहाँ के ऊपर अगर आप हाई रेट्स के ऊपर स्टक हैं तो इन लेवल्स के ऊपर आप अपना जो एग्जिट जो है वो इसमें प्लान कर सकते हैं। बाकी फ्यूचर में जब ये अपने आप ट्रेंड के अंदर जाएगा तो इंशाल्लाह फिर इसके अंदर जो है बाइंग सिग्नल भी जो है वो आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा। पीएसएमसी के बाद देखें तो नेक्स्ट स्क्रिप्ट है M T L Millat tractor limited, ये भी ऑटो सेक्टर का स्क्रिप्ट है। तो ऑटो सेक्टर के ऑलमोस्ट तमाम स्क्रिप्ट जो अपने डाउन ट्रेंड के अंदर हैं, लेकिन अगर millat tractor को देखें तो ये अपना डाउन ट्रेंड से निकल के अपने अप ट्रेंड के अंदर जो है वो दाखिल हो चुका है। तो उसकी इंडिकेशन ये है कि एक तो ये अपने 50 के ई एम ए से ऊपर इसकी प्राइस सस्टेन कर रही है और दूसरा जो प्रीवियस रेजिस्टेंस इसकी जो कि पाँच सौ उनचास रुपये की थी उसके ऊपर जो इसने क्लोजिंग दी है। तो आप इसको, इसके अंदर जो हमारी नेक्स्ट स्ट्रेटजी होगी वो बाइंग ऑन डिप्स की होगी, सेल ऑन स्ट्रेंथ इसमें नहीं करेंगे क्योंकि ये अपने अप ट्रेंड के अंदर दाखिल हो चुका है। तो बाकी कोशिश करें पाँच सौ उनचास के करीब अगर प्राइस आए जो कि अब इसकी सपोर्ट बन चुकी है तो वहाँ के ऊपर आप इसके अंदर जो अगर कोई कंफर्मेशन मिले तो अपनी बाइंग प्लान कर सकते हैं। तो बाकी इंशाल्लाह जैसे कोई प्रॉपर कंफर्मेशन मिलेगी तो वो फिर मैं इंशाल्लाह जो बाइंग का सिग्नल जो है वो अपलोड कर दूंगा। एम टी एल के बाद अगर हम लोग देखें तो नेक्स्ट स्क्रिप्ट है हमारे पास A V N. A V N को अगर हम चार्ट्स के ऊपर देखें, टेक्नोलॉजी सेक्टर का स्क्रिप्ट है एवेंशियन। तो इसको अगर हम चार्ट्स के ऊपर देखें तो ये भी अपने डाउन ट्रेंड के अंदर है। तो अगर आप इसमें हाई रेट्स के ऊपर स्टक हैं तो 52 के लगभग इसकी रेजिस्टेंस बन रही है आने वाले दिनों के अंदर। तो अगर आप हाई रेट्स में स्टक हैं तो अगर 52 के करीब प्राइस आए तो इन लेवल्स के ऊपर आप इसमें अपना एग्जिट जो है वो प्लान कर सकते हैं। एवीएन के बाद अगर हम नेक्स्ट स्क्रिप्ट देखें तो वो है हमारे पास first national equities limited, penny script है।
तो इसको अगर हम देखें तो इसका भी जो ट्रेंड है वो डाउन चला आ रहा है। तो अगर आप इसमें हाई रेट्स के ऊपर स्टक हैं तो चार पे तिरसठ पैसे की इसके पास रेजिस्टेंस है। अगर इस प्राइस तक ये आए तो आप इसमें जो है अपना एग्जिट जो है वो प्लान कर सकते हैं। तो अभी जो इसकी रिसेंट प्राइस है तीन रुपये छियालीस पैसे की तो ये इसकी प्रीवियस सपोर्ट के करीब ही है। तो जो लोग शॉर्ट टर्म के ऊपर जो है ट्रेडिंग वगैरह करते हैं या ट्रेंड का ख़ास ख्याल नहीं रखते तो वो इसको कंसिडर कर सकते हैं। अगर इनको कोई प्रॉपर कंफर्मेशन मिले तो यहाँ पे बाइंग भी वो प्लान कर सकते हैं। बाकी इसका मेजर जो ट्रेंड है वो डाउन है। तो डाउन ट्रेंड के अंदर हमारी जो अपॉर्चुनिटी होगी वो सेल ऑन स्ट्रेंथ की होगी, जो स्ट्रेटजी होगी वो सेल ऑन स्ट्रेंथ की होगी। तो उसकी अगर हम स्ट्रेंथ की बात करें तो वो चार रुपये और पचास पैसे के लगभग बन रही है। तो अगर आप इसमें हाई रेट्स के ऊपर स्टक हैं तो साढ़े चार रुपये के लगभग जो है आप इसमें अपना एग्जिट जो है वो प्लान कर सकते हैं। एफ एन ई एल के बाद अगर हम देखें तो नेक्स्ट स्क्रिप्ट है हमारे पास E P C L engro polymer and chemicals limited. तो ई पी सी एल को अगर हम चार्ट्स के ऊपर देखें तो ये अपने डाउन ट्रेंड के अंदर आ रहा है। तो इसके अंदर हमारी एक प्रीमियम ग्रुप की रनिंग ट्रेड भी जो है वो चल रही है। तो जिसके अंदर जो है मैंने इसके अंदर सेलिंग की जो कॉल दी थी कि ये अपने डाउन ट्रेंड के अंदर है, इसको सेल कर दिया जाए। तो जब इसने यहाँ के ऊपर जो है ब्रेकडाउन किया था तो इन लेवल्स के ऊपर जो है मैंने एग्जिट कॉल जो है दी थी अपने प्रीमियम ग्रुप के अंदर, जिसका फर्स्ट टारगेट 41.29 का है। तो ये आलमोस्ट अगर जुम्मे वाले दिन को हम देखें तो ये आलमोस्ट इसी के करीब आ चुका है और फर्स्ट टारगेट जो है हमारा तकरीबन अचीव हो चुका हुआ है। तो बाकी जो फाइनल टारगेट है इसके डाउन साइड के ऊपर जहाँ तक इसकी प्राइस एक्सपोज है आने वाले दिनों के लिए, तो सेकंड टारगेट 39.7 का है और जो फाइनल टारगेट है वो 38 रुपीज़ के लगभग है। तो ये तीन इसके लेवल्स थे जहाँ तक इसकी प्राइस एक्सपोज है नीचे, यहाँ तक जो है प्राइस इसकी जो है वो जा सकती है। ई पी सी एल के बाद अगर हम लोग देखें तो नेक्स्ट स्क्रिप्ट है हमारे पास B G L baluchistan glass. तो बी जी एल को अगर हम चार्ट्स के ऊपर देखें तो ये प्रीवियसली अपने अप ट्रेंड के अंदर था। तो जब इसने ये ब्रेकआउट किया था तकरीबन ग्यारह रुपये के लेवल का, तो इसके अंदर मैंने अपने प्रीमियम ग्रुप के अंदर बाइंग भी करवाई थी। तो ये जो इसका सेटअप ये चार्ट के ऊपर लगा हुआ है, तो ये सारा हमारा वो प्रीमियम ग्रुप का ही जो सेटअप है। उसके बाद इसमें ऐसा कोई मैंने वर्किंग नहीं की, तो इसमें जो बाइंग मैंने करवाई थी नौ रुपये नब्बे के लगभग थी हमारी बाइंग इन लेवल्स के ऊपर। ये जो रेड सर्कल है वो टारगेट था हमारा चौदह रुपये के लगभग, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के ऊपर आके इसने अचीव कर लिया था। तो उसके बाद इसमें कोई ऐसा न्यू जो है अपॉर्चुनिटी जो है अभी डेवलप होती हुई नज़र नहीं आ रही। तो साइडवेज है प्राइस, तो साइडवेज के अंदर जो है वो 50% ही चांस होते हैं कि प्राइस ऊपर चली जाए और 50% ही जो है चांस होते हैं कि प्राइस नीचे चली जाए। तो अभी जब तक इसके अंदर कोई प्रॉपर कंफर्मेशन ना मिले या ये अपनी डायरेक्शन सेट ना करे तो आप इसको सिंपली वॉच लिस्ट में रखें। जिस डायरेक्शन में भी इसकी प्राइस निकले तो फिर आप उस डायरेक्शन के अंदर इसके अंदर बाइंग जो प्लान कर सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल ये साइडवेज है, तो अभी इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता कि प्राइस इसकी आने वाले दिनों में ऊपर जाएगी या फिर नीचे जाएगी। बीजीएल के बाद अगर हम देखें तो नेक्स्ट स्क्रिप्ट है हमारे पास क्वीस।
तो quice food इंडस्ट्रीज़ को अगर हम चार्ट्स के ऊपर देखें तो इसने प्रीवियसली अपना जो है ट्रेंड जो है वो चेंज किया था तो तकरीबन ये चार रुपये पचहत्तर पैसे के रेजिस्टेंस जब इसने ब्रेकआउट किया था तो यहाँ के ऊपर मैंने बाइंग भी करवाई थी। तो दो टारगेट थे इसके अंदर, फर्स्ट टारगेट पाँच रुपये बयालीस पैसे का और सेकंड टारगेट पाँच रुपये सतानवे पैसे का। तो जो कि ये अल्हम्दुलिल्लाह इस कैंडल के अंदर आलमोस्ट जो है अचीव कर चुका है। तो उसके बाद प्राइस के अंदर जो प्रेशर आया और दोबारा से जो इसका एक साइडवेज जोन था जो कि तीन रुपये तिरपन पैसे से चार रुपये पचहत्तर पैसे का था, इसी के अंदर दाखिल हो चुका है। तो अभी आप इसको जो है वॉच लिस्ट में रखें, अगर छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर कोई इंडिकेशन मिले तो आप इसमें बाइंग कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसमें वेट करें, प्राइस दोबारा साढ़े तीन रुपये के लगभग आए तो फिर यहाँ के ऊपर आप इसके अंदर जो अपनी बाइंग जो है वो प्लान कर सकते हैं। तो क्विज़ के बाद अगर हम देखें तो नेक्स्ट स्क्रिप्ट है हमारे पास A S L Aisha steels limited. Aisha steels को अगर हम देखें तो ये भी अपने डाउन ट्रेंड के अंदर आ रहा है, तो इसके अंदर भी हमारी जो स्ट्रेटजी है वो सेल ऑन स्ट्रेंथ की होगी। तो इसके अगर हम स्ट्रेंथ की बात करें तो अभी रिसेंट प्राइसेस की साढ़े पाँच के ऊपर है, सॉरी, तो जो इसकी रेजिस्टेंस है वो हमारे पास छः रुपये की है। तो अगर प्राइसेस की छः रुपये के लगभग आए तो जो लोग इसमें हाई रेट्स के ऊपर स्टक हैं तो वो छः रुपये के लगभग इसके अंदर अपना जो एग्जिट है वो प्लान कर सकते हैं। ए एस एल के बाद अगर हम देखें तो लास्ट स्क्रिप्ट है आज की वीडियो का, वो है हमारे पास KAPCO Kot Addu power company limited, power sector का स्क्रिप्ट है। तो इसको अगर हम चार्ट्स के ऊपर देखें तो कैपको भी अपने डाउन ट्रेंड के अंदर आ रहा है। तो डाउन ट्रेंड के अंदर स्ट्रेटजी हमारी सिंपली सेल ऑन स्ट्रेंथ करेंगे, बाइंग ऑन डिप्स हम नहीं करेंगे। तो उसमें अगर हम स्ट्रेंथ की बात करें तो वो तेईस रुपये और बत्तीस पैसे की है। तो इसमें भी अगर आप हायर रेट्स के ऊपर स्टॉक हैं तो तेईस रुपये बत्तीस पैसे के लगभग इसमें अपना एग्जिट जो है वो प्लान कर सकते हैं। तो ऑलमोस्ट नौ स्क्रिप्ट मैंने डिस्कस करने होते हैं तो वो आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस कर चुके हैं। तो अभी भी बहुत ज़्यादा स्क्रिप्ट जो है कमेंट सेक्शन के अंदर पड़े हुए हैं, जिनको इंशाल्लाह फ्यूचर की वीडियो के अंदर मैं बारी बारी से डिस्कस करता रहूँगा। तो बाकी अगर आप लोग भी चाहते हैं कि आने वाली वीडियोस के अंदर आप लोगों के भी जो स्क्रिप्ट है उनकी डिस्कशन की जाए, इसी तरह उनके टेक्निकल लेवल्स जो है आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँ, तो उनका नेम या सिंबल जो है कमेंट सेक्शन के अंदर आप मेंशन कर दें, तो इंशाल्लाह आने वाली वीडियोज़ के अंदर जो है उनको भी मैं डिस्कस करूँगा। तो बाकी वीडियो अगर आप लोगों को आज की पसंद आई तो काइंडली उसको ज़रूर लाइक करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और अगर आप मेरा प्रीमियम ग्रुप जो है ज्वाइन करना चाहते हैं, जिसके अंदर मैं ये जिस तरह का शेल का सिग्नल था इसी तरह का सिग्नल जो है बाइंग सेलिंग के शेयर करता रहता हूँ, तो उसके लिए आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके उसकी जो है डिटेल ले सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।